जन्वरी खत्म होने वाला है लेकिन ठंड का कहर कम नहीं हो रहा हालत ये है कि उत्तर भारत के तमाम राजियों में लोग ठंड से परशान है तमाम ट्रेने घंटो लेट चल रही है और फ्लाइट समय से उड़ान नहीं भर पा रही है दिल्ली सहित कई एरपोर्ट से ऐसी वीडियो सामने आई हैं जिनमें यात्री फ्लाइट लेट होने के चलते परेशान दिखाई दे रहे हैं वहीं उत्तर प्रदेश की बात करने तो मौसम विभाग लखनव ने कहा है कि अधिकतर जिलों में गलन शीत लहर मौजूद है और फिलहाल कोई रहत मिलती नजर नहीं आ रही पूर्वानुमान के अनुसार आने वाले तीन दिनों तक मौसम इसी तरह बना रहेगा जूपी की राजधानी लखनव समेथ प्रदेश के चार दर्जन से अधिक जिलों में कई दिनों तक कडाके की ठंड और कोहरे का अलर्ट जारी किया गया है अनुमान है कि 25 जनवरी से शीत लहर का असर कम होने लगेगा मौसम विभाग के अनुसार 24 जनवरी तक मौसम में किसी भी खास बदलाव के आसार नहीं है वहीं रात के तापमान में गिरावट देखने को मिलेगी मौसम विभाग के अनुसार प्रदेश के तमाम शहरों में न्यूनतम तापमान 5 डिग्री से भी नीचे जा चुका है जो इस बार सर्दी में एक रिकॉर्ड की तरह है महीं राजस्थान भी घने कोहरे की चपेट में है मंगलवार को सुबह कई घंटे तक तमाम जिलों में कोहरा चाया रहा आने जाने वाले लोग भी परशान रहे मध्य प्रदेश में तो दो दिन से बारिश भी हो रही है पिछले 24 घंटे में मध्य प्रदेश के जबलपूर सहित कई जिलों में बारिश होई दतिया में शीत लहर का प्रभाव है रतनाम और नौगाओं में काफी ठंडा दिन दहा इसी तरह उत्तराखंड, पंजाब, हर्याना आदी राजियों में भी ठंड और शीत लहर का प्रकोब जारी है बता दें कि ठंड से जन जीवन बेहत बेहाल है तमाम लोगों को स्वास्त की समस्याएं भी हो रही है डॉक्टरों का कहना है कि ऐसे मौसम में एहतियात बरतना बहुत जरूरी है बिना गर्म कपड़ों के बाहर न निकलें गर्म पानी, गर्म चाय आदी पीते रहें और थोड़ी सी भी दिक्कत होने पर चिकिस्तक की सला जरूर लें फिलहाल लोग ये इंतदार कर रहे हैं कि कब मौसम बदलेगा इस वीडियो में फिलहाल इतना ही जल्दी नया वीडियो लेकर आपके सामने फिर आएंगे हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगाई कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और हाँ जाने से पहले सबसे जरूरी बात हमारे चैनल न्यूज नेशन को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें इसी के साथ स्क्रीन पर दिख रहा बेल आइकन प्रेस कर दें जिसने हमारे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बने रहें न्यूज नेशन के साथ